Accounting for beginners में हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है डिस्काउंट्स। अक्सर हम सुनते रहते हैं कि सर डिस्काउंट दे दें और जो है वो मुझे डिस्काउंट मिल गया इतना, तो वो जो डिस्काउंट है वो क्या होता है और उसको कैसे रिकॉर्ड करते हैं। बेसिकली डिस्काउंट्स हमारे पास दो टाइप्स के होते हैं बिजनेसेस में, एक कहलाता है Trade Discount और दूसरी जो मेन कैटेगरी है वो कहलाती है Cash Discount। अब हम थोड़ा सा डिफरेंस समझते हैं दोनों में क्या डिफरेंस है। Trade Discount होता है discount at the time of purchase और सेल। जब भी हम कोई चीज़ बाय कर रहे होते हैं या कोई चीज़ सेल कर रहे होते हैं तो उस वक्त जो डिस्काउंट हम ले रहे होते हैं या दे रहे होते हैं वो क्या कहलाता है, वो कहलाता है Trade Discount। Cash Discount buying और सेलिंग के वक्त नहीं होता, बल्कि Cash Discount होता है at the time of payment. जब हम पैसे दे रहे होते हैं किसी को या हमारा कस्टमर हमें पैसे दे रहा होता है तो उस वक्त जो डिस्काउंट होता है वो कहलाता है हमारा Cash Discount। और कुछ डिफरेंसेस समझते हैं जी ट्रेड और Cash Discount में। कह रहा है जी Trade Discount है वो होता है बल्क परचेस के ऊपर या bulk sale of goods. Bulk क्या होता है यार जी, जब हम गुड्स बाय करते हैं या सेल करते हैं एक से ज़्यादा क्वांटिटी में, तो जो क्वांटिटी डिस्काउंट होता है वो कहलाता है Trade Discount। फॉर एग्जांपल मैं यूनिट बाय करने गया, मुझे बताया गया एक यूनिट 50 का है, मैंने बोला यार एक तो 50 का है लेकिन मुझे एक नहीं चाहिए, मुझे 10 चाहिए। तो 10 के वैसे तो 500 बनते हैं, लेकिन उसने बोला यार चलें चूँकि आप 10 यूनिट्स एक साथ खरीद रहे हैं तो हम आपको 10% डिस्काउंट दे देते हैं, तो 500 के बजाय आप हमें 450 दे दें। तो ये जो $50 का डिस्काउंट है ये कहलाता है Trade Discount। Trade Discount हमेशा बल्क परचेस पे नहीं होता, कुछ और भी रीजंस इसके हो सकते हैं। दूसरा जो रीज़न है Trade Discount का वो है रेगुलर या वैल्यूड कस्टमर। इसका मतलब अगर मैं रेगुलर कस्टमर बन गया हूँ किसी सप्लायर का, या अगर मैं उसका वैल्यूड कस्टमर हूँ, मुझे सप्लायर बहुत ज़्यादा वैल्यू दे रहा है। मुझे क्यों वैल्यू दे रहा है? क्योंकि मैं कहीं और नहीं जाता, सारी दुकानें छोड़ के उसी सप्लायर के पास जाता हूँ, तो वो मुझे वैल्यू देने के लिए वो क्या देता है, Trade Discount। तो शुरू में हो सकता है मैंने बल्क में गुड्स खरीदी हूँ इसलिए मुझे डिस्काउंट मिला, बाद में जब मैं एक दो यूनिट खरीदूंगा उस पर भी मुझे डिस्काउंट मिल रहा है क्योंकि अब वो मेरी जान पहचान हो गई है, रेगुलर कस्टमर। और क्या रीज़न हो सकता है, to a trader so that he may also earn some profit upon resale. Trade Discount normally दिया जाता है ट्रेडर्स को। ट्रेडर कौन होते हैं? जो गुड्स अपने लिए नहीं खरीद रहे बल्कि उनको आगे रीसेल करनी है। भाई एग्जाम्पल ये है कि जैसे एक फ़ोन है, उसका टीवी पे एडवर्टाइज चल रहा है 20,000 का स्मार्टफोन। अब मेरी अगर अपनी शॉप है मोबाइल फ़ोन्स बेचने की, तो मैं अगर जाता हूँ फॉर एग्जांपल होलसेलर के पास या कंपनी के पास, मैं कहता हूँ मुझे फ़लाँ मॉडल के दो फ़ोन्स चाहिए, तो वो कह रहे हैं सर 20,000 का फ़ोन है, दो के 40,000 आप दे दें। तो मैं उनको बोलूँगा देखो यार मैं ट्रेडर हूँ, मेरी दुकान है, ये मेरी दुकान का कार्ड है। तो वो कहता है कोई मसला नहीं है, ये आप हमसे 20 का खरीदो, आगे 22 का बेचो, 22,000 का। तो मैं इसको बोलूँगा मेरे भाई जब आप टीवी पे एडवर्टाइज कर रहे हो 20,000 का, तो मेरे से 22,000 रुपये का ये फ़ोन कौन खरीदेगा? तो हो सकता है उसकी बात समझ में आया, वो बोलेगा सही आप ट्रेडर हैं, हम आपको स्पेशल डिस्काउंट दे रहे हैं और ये जो ट्वेंटी थाउजेंड का फ़ोन है हम आपको ये दे रहे हैं एटीन में, ताकि आप अगर आगे ट्वेंटी का भी बेचते हैं तो आपको दो हज़ार रुपये बच जाएँ या एक हज़ार रुपये बच जाए। तो ट्रेडर को दिया जाता है Trade Discount. तो ये कुछ रीजंस हमने लिखे कि Trade Discount क्यों दिया जाता है। Cash Discount के जो रीजंस हैं वो इंटायरली डिफरेंट हैं। वो होता है फॉर क्विक या अर्ली पेमेंट। अगर मैंने किसी से डील की कि मैं आपको एक महीने में पैसे दूंगा और अगर मैंने विद इन वन मंथ पैसे दे दिए, या हो सकता है इसने मुझे बोला कि एक महीने का तो हम आपको उधार दे रहे हैं, लेकिन अगर आप पैसे एक हफ्ते में दे दें तो हम आपको मजीद डिस्काउंट देंगे, और जल्दी पैसे देने की वजह से जो डिस्काउंट मिलेगा वो क्या कहलाएगा जी, Cash Discount मिलेगा। एक और बहुत इंपॉर्टेंट डिफरेंस है Trade Discount और Cash Discount में, वो ये है कि Trade Discount जो है उसकी कोई एंट्री नहीं बनती। Trade Discount कभी भी बुक्स के अंदर रिकॉर्ड नहीं होता। No entry needs to be made, Trade Discount की कभी भी एंट्री नहीं बनाई जाती। लेकिन अगर हम बात करें Cash Discount की तो वो हमेशा ऑलवेज रिकॉर्ड होता है अकाउंट्स में, always recorded in the books, और उसकी हमेशा एंट्री बनती है। अब हम बात करते हैं जी जो Cash Discount है वो कौन-कौन से हो सकते हैं। Cash Discount की बेसिकली दो टाइप्स हैं, एक है डिस्काउंट अलाउड और एक है डिस्काउंट रिसीव। डिस्काउंट अलाउड क्या होता है जी, जब हम, अ, सॉरी, जब हमारा कस्टमर हमें जल्दी पेमेंट देता है तो हम उसको कुछ डिस्काउंट देते हैं और वो कहलाता है आपका डिस्काउंट अलाउड। जब हमारा कस्टमर हमें जल्दी पैसे देता है तो लिखा हुआ है डिस्काउंट अलाउड दिया जाता है टू कस्टमर। और डिस्काउंट रिसीव क्या होता है, जब हम अपने सप्लायर्स को जल्दी पेमेंट करते हैं, अर्ली पेमेंट करते हैं, तो हमें डिस्काउंट रिसीव होता है और वो क्या कहलाता है जी, डिस्काउंट रिसीव। तो डिस्काउंट अलाउड जो होता है वो हम अलाउ करते हैं किसको, कस्टमर्स को, और डिस्काउंट रिसीव होता है कहाँ से, सप्लायर से। जब हम अपने कस्टमर्स को डिस्काउंट अलाउ कर रहे हैं तो वो हमारे लिए क्या होगा, एक्सपेंस होगा बिजनेस के लिए, क्योंकि एक्सपेंस जो है उसका नेचर डेबिट होता है, इसीलिए डिस्काउंट अलाउड हमेशा डेबिट साइड पे रिकॉर्ड होता है। और जो डिस्काउंट रिसीव हो रहा है सप्लायर से वो हमारे लिए इनकम है, और इनकम का नेचर क्या होता है जी, क्रेडिट होता है, इसलिए डिस्काउंट रिसीव हमेशा क्रेडिट साइड पे रिकॉर्ड होता है।